Hello guys, welcome back to my channel. So friends, आज इस वीडियो में हम करने वाले हैं BA 2nd year 4th semester का Chapter The Envoy. तो चलिए फटाफट स्टार्ट करते हैं। सो, आज का अपना Chapter है The Envoy. Envoy means messenger, दूत, ठीक है। दूत को हम इंग्लिश में कहते हैं Envoy, ठीक है। तो चलिए फटाफट स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आपको इसकी हमेशा की तरह मोटी-मोटी वैसे Summary बताऊंगी, देन हम अपने लाइन टू लाइन एक्सप्लेनेशन इसको करेंगे, ठीक है। सो, सबसे पहले इसमें कैरेक्टर्स की अगर हम बात करें तो इसमें बेसिकली छः कैरेक्टर हैं। दुर्योधना, गाइस जो ये अपना Chapter है, जो ये अपना प्ले है, ये महाभारत से रिलेटेड है, ठीक है। कंप्लीट महाभारत नहीं है इसमें, बट उसका कुछ, केवल उसका कुछ अंश लिया गया है, ठीक है। सो, इसमें अगर कैरेक्टर्स की बात करें तो कितने कैरेक्टर्स हैं? छः कैरेक्टर्स अपने इस प्ले में। दुर्योधना, भीष्म, लॉर्ड कृष्णा, द्रौपदी, युधिष्ठिर और धृतराष्ट्र, ठीक है। तो जैसे ही प्ले कैसे स्टार्ट होता है, प्ले ऐसे स्टार्ट होता है जो दुर्योधन है, जो कौरव प्रिंस है, एक तरफ कौरव थे, एक तरफ पांडव थे, ठीक है। तो जो कौरव प्रिंस है, कौरव का राजा है, वो एक मीटिंग बुलाता है किस चीज़ के लिए? कमांडर ऑफ द आर्मी को सिलेक्ट करने के लिए। जो उसकी आर्मी है, जो उसकी सेना है, उसके कमांडर को सिलेक्ट करने के लिए वो एक मीटिंग बुलाता है, ठीक है। तो एट लास्ट क्या डिसाइड होता है कि कौन होगा उस आर्मी का कमांडर, कौन होगा? दैट विल बी भीष्म, ठीक है। भीष्म पितामह उस आर्मी के कमांडर होंगे, ठीक है। देन जैसे ही अपनी ये मीटिंग चल रही होती है, मीटिंग में कौन कौन आते हैं? उसके फैमिली मेम्बर्स आते हैं और जो दरबारी होते हैं वो सब आते हैं, ठीक है। फिर जैसे ये मीटिंग चल रही होती है तो एक चैम्बरलेन, चैम्बरलेन कौन होता है? लाइक जो जैसे बाहर से जो संदेश लेके आता है कि महाराज आपसे मिलने के लिए वो आया है, ठीक है, इस तरीके से कोई भी एक्स वाई जेड। तो फिर ये चैम्बरलेन आता है कि महाराज आपसे मिलने के लिए लॉर्ड कृष्णा आए हैं, ठीक है। तो वो कृष्णा, तो जब वो आता है तो वो क्या सोचता है, वो जो वहाँ पे जो और दरबारी बैठे थे उसके उसमें राज्यसभा में, ठीक है, तो वो उनको क्या कहता है कि जैसे ही कृष्णा अंदर आएगा, वो उसको कृष्णा के इंसल्ट करना चाहता था, श्री कृष्ण के इंसल्ट करना चाहता था। तो वो कहता है कि जैसे ही कृष्णा अंदर आएगा तो कोई भी उठ, कोई भी अब जैसे अपने सीट से खड़ा नहीं होगा, all will keep sitting at their places, ठीक है। बट आगे की मैं बताऊंगी बट में क्या है, ठीक है। देन जैसे चैम्बरलेन आता है कि कौन आ रहा है, लॉर्ड कृष्णा आए हैं आपसे मिलने के लिए, ठीक है। फिर दुर्योधन क्या सोचता है, उसको इंसल्ट करने की सोचता है। फिर वो क्या कहते हैं कि ठीक है, फिर वो अचानक से अपने किसी वहाँ पे किसी इंसान को, किसी भी उसको आ, वो क्या कहते हैं, जैसे ऑर्डर देते हैं कि फटाफट वो जो द्रौपदी वाली जो पिक्चर है, पेंटिंग है, वो लाई जाए। क्योंकि उस उस पेंटिंग में क्या था, यहाँ पे आप साइड में देख लेना, जैसे मैं लगा दूंगी एडिटिंग करते टाइम, ठीक है।
आ, उस पिक्चर में क्या था कि द्रौपदी को like Draupadi is dragged, Draupadi को घसीटा जा रहा है, घसीट के लेके जाया जा रहा है, लाइक उसके बाल पकड़ के उसे घसीटा जा रहा है, वो उस पेंटिंग में वो शो किया जा रहा है। तो उसको दुर्योधन को वो पेंटिंग बहुत ज़्यादा पसंद थी द्रौपदी की, जिसमें उसको घसीटा जा रहा है। देन कृष्णा अंदर आ जाते हैं। तो जब कृष्णा अंदर आते हैं तो so the princes are confuse, जो वहाँ पे और बाकी दरबारी बैठे थे वो कंफ्यूज हैं। कंफ्यूज किस लिए हैं? बिकॉज दुर्योधन ने बोला कि सब आप सभी को बैठे रहना है जैसे कृष्णा अंदर आते हैं, बट उनके दिल में कृष्णा के लिए बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट थी, तो वो कंफ्यूज रहते हैं कि हम खड़े हों या फिर बैठे रहें, बिकॉज वो अंदर से चाहते कि हम खड़े हों, बट जैसे कि उन, उनके लाइक प्रिंस राजा ने जैसे उनको डायरेक्ट किया है, ऑर्डर किया है कि आप सभी लोग बैठे रहें, तो वो कंफ्यूज हो जाते हैं, ठीक है। सो, कृष्णा किस लिए आते हैं? कृष्णा एक पीस, जैसे जब जो दुर्योधन है जिसने पेंटिंग मंगाई थी, तो दुर्योधन क्या डिसाइड करता है कि जैसे कृष्णा आएंगे तो आप सभी लोग तो बैठे रहना, खड़े मत होना, क्योंकि बेसिकली उसका जो मेंटलिटी थी, जो उसका लाइक इंटेंशन था, वो यही था कृष्णा की इंसल्ट करना। और कहता है कि आप सभी लोग बैठे रहना और मैं जो पेंटिंग है इसकी तरफ देखता रहूँगा, उसको इग्नोर करूँगा, लाइक कोई भी आए तो मैं उसकी तरफ देखूँगा ही नहीं, इस तरीके से खड़ा रहूँगा, ठीक है। तो वो ऐसा जब करता है तो जैसे कृष्णा अंदर आते हैं, उसके न, उनकी कृष्णा की नज़र उस पेंटिंग के ऊपर पड़ती है जिसमें द्रौपदी को ऐसा घसीटते हुए लेके जाया जा रहा था। तो उस चीज़ को देख के उनको बड़ा गुस्सा आता है। देन कृष्णा दुर्योधन से कहते हैं कि मैं यहाँ पे एक पीस प्रपोजल लेके आया हूँ, एक शांति का प्रस्ताव लेके आया हूँ, बिकॉज वॉर होने वाली थी। वॉर किस लिए होने वाली थी? क्योंकि जो पांडवास थे वो कौरवास से क्या मांग रहे थे? अपना इनहेरिटेंस, जो इनहेरिटेंस का बचा हुआ जो शेयर है वो मांग रहे थे कि हमें हमारे शेयर दे दो। लेकिन जो ये थे दुर्योधन, ये मना कर रहे थे। तो वो कह रहे थे कि या तो हमें लौटा दो, अदरवाइज वॉर हो जाएगी, ठीक है। तो वो यही पीस का प्रपोजल लेके आए हैं, बट दुर्योधन उसको रिफ्यूज़ कर देते, दुर्योधन रिफ्यूजेस कि नहीं, जाओ जो करना है करना है कर लो, मैं तो वापस नहीं दूंगा। तो ऐसे में कृष्णा दोबारा से उसको समझाते हैं। कृष्णा may tries to make him understand कि उससे समझाने की कोशिश करते हैं कि वॉर हो जाएगी, इट्स बेटर कि आप तुम ये मान जाओ, ये जो प्रपोजल है, जो प्रस्ताव है, इसको मान जाओ, उनको पांडवाज को उनका बचा हुआ जो इनहेरिटेंस है वो वापस दे दो। लेकिन वो ऐसा कुछ नहीं मानता है। कृष्णा उसको समझाते हैं कि वॉर कभी भी लाइक वॉर हमेशा डिस्ट्रक्शन ही लाती है, वो नुकसान ही पहुंचाती है, वॉर कभी भी अच्छी नहीं हो सकती। लेकिन वो कहता है कि मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, मैं तुम्हें वापस नहीं दूंगा, ठीक है। तो ये सब कह के फिर दुर्योधन कहते हैं कृष्णा को कि तुमने भी तो अपने उसको क्या कहते हैं, फिर सॉरी, फिर कृष्णा कहते हैं कि भीम का और अर्जुन का गुस्सा तुम्हें मार गिराएगा, तुम्हें और तुम्हारे इस पूरे राज्य को वो नष्ट कर देंगे, ठीक है। लेकिन फिर वो कहते हैं कि मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, तुमने भी तो अपने आ, मामा कंस को मार दिया था। फिर वो कहता है कि मैंने इसलिए मारा था because he was an evil man, वो एक बुरा इंसान था एंड उसने मेरे पिता को बंदी बना लिया था और मेरी जैसे मदर के बहुत से बच्चों को उसने मार दिया था, तो इसलिए मैंने उसकी हत्या की, ठीक है। तो फिर वो कृष्णा को एक काउ हर्ड भी कहते हैं, एक ग्वाला कहते हैं, गाय चराने वाला कहते हैं, ठीक है। तो ये सब सुन के कृष्णा को बहुत ज़्यादा गुस्सा आ जाता है। फिर कृष्णा कॉल्स हिज सुदर्शन, सुदर्शन वही सुदर्शन चक्र, ठीक है। फिर वो उसको बुलाते हैं और उसको ऑर्डर देते हैं कि फटाफट इस दुर्योधन को जैसे मार डालो और इसके पूरे राज्य को जैसे तहस नहस कर दो। फिर अच्छा, फिर जो सुदर्शन चक्र है वो कृष्णा को समझाता है कि हे प्रभु, आप ये क्या करने जा रहे हो, आपको, आपने इस धरती पे जन्म, जन्म किस लिए लिया था, बिकॉज आप, ताकि इस धरती पे आप शांति बनाए रखो, और आप ऐसा करोगे तो ये अच्छा नहीं है। तो इस तरीके से जब वो सुदर्शन चक्र कृष्णा को समझाता है, फिर कृष्णा को समझ आ जाता है, कृष्णा कहता है कि हाँ हाँ तुम लाइक तुम ठीक कह रहे हो। फिर सुदर्शन चक्र वापस चला जाता है। फिर ऐसा कुछ होता है, फिर कृष्ण दोबारा से कहता है कि मैं तुम्हें दोबारा से बता रहा हूँ, प्लीज़ ये प्रपोजल मान लो, अदरवाइज़ वॉर हो जाएगी और बहुत बुरा हो जाएगा, ठीक है। लेकिन वो नहीं मानता। फिर वो कृष्ण वहाँ से चले जाते हैं। जब वो जा रहे होते तो जो ये धृत धृत धृतराष्ट्र धृतराष्ट्र ये कौन है, दुर्योधन के फादर हैं। ये कहाँ के दुर्योधन के फादर हैं ये, वो on the behalf of Duryodhan वो माफ़ी मांगते हैं, अपोलोजाइजेस, ठीक है। वो उससे माफ़ी मांगते हैं, कृष्णा जी से माफ़ी मांगते हैं कि हे प्रभु माफ़ कर दीजिए, मैं अपने बेटे के बिहाफ पे आपसे माफ़ी मांगता हूँ। फिर एट लास्ट कृष्णा धृतराष्ट्र को माफ़ कर देते हैं, फिर वहाँ से चले जाते हैं, ठीक है। तो ये था अपना पूरा सीन जिसमें प्ले में, ठीक है, कि इसमें छह कैरेक्टर्स हैं, दुर्योधन, भीष्म, लॉर्ड कृष्णा, द्रौपदी, युधिष्ठिर, धृतराष्ट्र। और फिर कैसे होता है कि कृष्णा आते हैं पीस प्रपोजल के लिए और वो उसको मना कर देते हैं। फिर ऐसा कुछ जो बीच में कुछ सीन्स होते हैं, ठीक है, वो आपने देख ही लिए, राइट। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं, क्या हो गया ये। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं अपने line to line explanation of a chapter The Envoy. पहले ले लो इसका स्क्रीनशॉट ले लो। गाइस गर्मी बहुत ज़्यादा हो रखी है, please take care of yourself, because गर्मी में हमें पानी पीते रहना चाहिए। सो गाइस अब स्टार्ट करते हैं अपनी line to line summary of our chapter The Envoy. Guys मैं समझ सकती हूँ कि जो ये अपन मैंने जो लिख रखा है थोड़ा घिचपिच हो रखा है, बट बहुत बड़ी वीडियो हो जाती है अगर मैं इसको जैसे खुला खुला लिखती, और बहुत से स्टूडेंट्स तो ऐसे हैं कि बहुत बड़ी वीडियो देख के ही उसको नहीं देखते कि तो बहुत बड़ी हो जाएगी भाई, इतनी देर तो नहीं पढ़ा जाएगा इस तरीके से। तो इसलिए आप लोगों को वीडियो छोटी भी लगे और आपको बेस्ट कंटेंट मिले, तो इसलिए मैंने ऐसा कुछ लिखा है, ठीक है। तो अब without wasting any more time चलिए फटाफट स्टार्ट करते हैं।
When the play begins, जैसे अपना प्ले स्टार्ट होता है, Duryodhana the Kaurava prince enters the royal court. जो दुर्योधन है कौरवा प्रिंस, वो अपने रॉयल कोर्ट में आता है, ठीक है। ही अनाउंसेस दैट, वो ये अनाउंस करता है that he has called meeting of his courtiers. Courtiers होते हैं गाइस दरबारी, ठीक है, कि उसने अपने दरबारियों की मीटिंग बुलाई है, दरबारियों की and family members in order to make consultation about the coming war. जैसे अपने फैमिली मेम्बर्स की और अपने दरबारियों की उसने एक मीटिंग बुलाई है, किस लिए? For to make consultation. Consultation means परामर्श, ठीक है, किस बारे में परामर्श? फॉर द कमिंग वॉर। वो भी जानता है कि कौरवोज और पांडवोज के बीच एक वॉर होने वाली है, बिकॉज वो उनको उनका इनहेरिटेंस नहीं दे रहा है, तो इसलिए वॉर तो होगी, ठीक है। ही टेल्स देम दैट, वो उसको बताते हैं, वो उनको बताता है कि that he has a force of eleven armies, कि मेरे पास ग्यारह आर्मीज की सेना है, ठीक है, की फोर्स है। um, क्या कहते हैं, ही आस्क देम, वो उनसे पूछता, बताता है even as to who should be the commander of these armies, कि जो आर्मीज है इलेवन आर्मीज, इसका कमांडर कौन होगा बताइए। देन ही प्रोपोजेस, फिर वो इस that Bhishma should be the should be made the commander. फिर वो कहता है कि जो हमारे भीष्म पितामह है ये उस आर्मी के कमांडर होंगे, ठीक है। जस्ट देन, या यहाँ पे बीच में एक लाइन रह गई, कहाँ गई? About the coming war, he greets his grandfather, वो अपने ग्रैंडफादर को ग्रीट करता है, नमस्कार करता है, ब्रदर्स अपने भाइयों को, एंड अदर कोर्टियर्स और बाकी दरबारियों को नमस्कार करता है। He tells them that he has force of eleven armies, कि उसकी इलेवन आर्मीज की उसके पास फोर्स है, ठीक है। He ask them as to who should be the commander of these armies. फिर वो कहते हैं कि जो ये आर्मीज हैं, जो मेरी इलेवन आर्मीज हैं, इनका कमांडर कौन होगा, ठीक है। Then he proposes that Bhishma should be made the commander of these armies, ठीक है, कि कौन बना, किसको बना देते हैं? भीष्म पितामह को इस जो आर्मीज इनका कमांडर बना देते हैं, ठीक है। Just then the chamberlain enters, फिर तभी फिर कौन आता है? चैम्बरलेन। चैम्बरलेन मैंने वही बताया जो बाहर से संदेश लेके आता है कि आपके लिए ये आया है, वो आया है, इस तरीके से, ठीक है। The just then the chamberlain enters, Chamberlain आता है। He announces that Lord Krishna has come to meet him and the others, कि लॉर्ड कृष्णा आए हैं आपसे और औरों से मिलने के लिए। और कौन है वहाँ पे? उसके जो कॉर्टियर्स, वहाँ पर जो उसके दरबारी थे, उसके फैमिली मेम्बर्स थे, उनसे लॉर्ड कृष्णा मिलने आए हैं, ठीक है। The chamberlain calls Krishna, chamberlain the chamberlain calls Krishna the best of man. फिर वो कहते हैं कि वो कृष्णा आपसे मिलने के लिए आए हैं, वो तो वैसे बड़े अच्छे आदमी है, मतलब he is a very good man, ठीक है। He calls Krishna the best of man, ठीक है। तो at this Duryodhana becomes angry, तो ये सुन के दुर्योधना को बहुत ज़्यादा गुस्सा आ जाता है।
And says that Krishna is only a cowherd. Krishna तो केवल एक ग्वाला है, केवल एक गाय चराने वाला है, तुम उसको बेस्ट मैन कैसे कह सकते हो? But he was the best. ठीक है। Then Duryodhana asked the assembly how should Krishna be received. फिर दुर्योधन जो सभा थी, असेंबली मीन्स कहाँ गया, आ, सभा, उसको बता दी कृष्णा जैसे आता है उसको कैसे रिसीव करना है, मीन्स जैसे वो आता है उसके साथ कैसे बिहेव करना है, ठीक है। Duryodhana wants to insult Krishna, Duryodhana Krishna की इंसल्ट करना चाहता था, राइट। ले लीजिए screenshot and if you have any doubt तो अभी मेरे से comment सेक्शन में आप पूछ सकते हैं, ठीक है। तो ले लो स्क्रीनशॉट, ले लो, sorry, done. He tells the assembled princes that when Krishna enters, वो जो वहाँ पे सभा में जो इकट्ठे हो रखे हुए प्रिंसेस थे वो उनको बताता है कि जैसे कृष्णा अंदर आते हैं they should not stand up, उन्हें खड़ा नहीं होना है, means they should keep sitting at their places, ठीक है। ही डिसाइड्स that, वो डिसाइड करता है that when Krishna comes, जैसे ही कृष्णा अंदर आएंगे he will keep looking at the at the painting, वो एक पेंटिंग की तरफ देखते रहेंगे, uh, which shows Draupadi being dragged by her hair in the Kaurava court. उस पिक्चर में क्या दिखा रखा है कि द्रौ जो पिक्चर है उसमें क्या दिखा रखा है कि द्रौपदी को उसके बाल पकड़ के उसे घसीटा जा रहा है, कहाँ पे, कौरवा कोर्ट में, ठीक है। वो उसकी तरफ देखता रहेगा। He orders for the painting being to be brought, ठीक है। He orders for the painting to be brought, वो पेंटिंग के लिए आदेश देता है कि फटाफट वो पेंटिंग लाई जाए। Duryodhana likes this painting, Duryodhana इस पेंटिंग को लाइक करता है, दुर्योधना को ये पेंटिंग पसंद है। Then sorry the picture shows that, picture में क्या शो किया गया है, जो पेंटिंग है उसमें क्या शो किया गया है, that Dushasana is dragging Draupadi by her hair, जो दुशासन है वो द्रौपदी को घसीट रहा है उसके बाल पकड़ के। Draupadi is full of terror and shame at her insult, Draupadi बहुत ज़्यादा घबराई हुई है। Draupadi is full of terror and shame at her insult, और वो अपनी बेइज्जती पे शेम फुल फील कर रही है, ठीक है। शकुनी, यही ये भी उसी पिक्चर में ही डिपिक्ट, उसी पिक्चर में ही शो किया गया है, ठीक है। Shakuni the king of Gandhara is also shown in the painting, Shakuni को भी दिखाया गया है। He is laughing to see Draupadi weeping, weeping होता है रोते हुए, रोना, ठीक है। uh, जो शकुनी है वो हंस रहा है उसको द्रौपदी को रोते हुए देखकर। द ग्रैंडफादर, जो ग्रैंडफादर हैं, दादाजी हैं, Bhishma has covered with has covered his head with shame, उनका जो सिर है वो शर्म के मारे झुक गया है, ठीक है। तो ये सब उस पेंटिंग में शो किया गया था। जस्ट then Krishna enters, फिर तभी फिर कृष्णा एंटर, कृष्णा आ जाते हैं, ठीक है। He says that he has come with a proposal for peace, वो कहते हैं कि मैं आपकी कोर्ट में, मैं आपके सभा में किस लिए आया हूँ, एक शांति का प्रस्ताव लेके आया हूँ, शांति के लिए एक प्रस्ताव लेके आया हूँ।
Uh, he has come at the request of Yudhishthira and out of friendship with Arjuna. वो कहते हैं कि मैं किस लिए आया हूँ, बिकॉज युधिष्ठिरा की रिक्वेस्ट पे आया हूँ and just because of the friendship with Arjuna, मैं इसीलिए आपके कोर्ट में यहाँ पे आया हूँ। और किस लिए आया हूँ, for the peace, sorry proposal for peace, ठीक है, uh, शांति के लिए जो प्रस्ताव लेके आया है उसके लिए वो यहाँ पे आया था। ले लो screenshot. Done. He says that if there is war, the anger of Bhima, Bhim and Arjun will destroy the whole Kuru family. वो कहते हैं, कृष्णा कहते हैं कि अगर वॉर हो गई, अगर युद्ध हो गया तो जो भीम और अर्जुन का गुस्सा है वो पूरे आ, जैसे जो कुरु परिवार है, कौरव का जो परिवार है, उस पूरे परिवार को नष्ट कर देगा, ठीक है। He says that Duryodhana has a magnificent palace. Magnificent means like शानदार, कि जो तुम्हारा ये है बहुत शानदार महल है, पैलेस मीन्स महल। He has a big army having elephants and horses. उसके पास आर्मी है, बहुत बड़ी आर्मी है, जिसमें क्या क्या है, हाथी हैं, घोड़े हैं बहुत ज़्यादा। But none of it will survive if there is war. लेकिन इनमें से कुछ भी नहीं बचेगा अगर लड़ाई हो जाती है तो, ठीक है। व्हेन कृष्णा एंटर, जैसे कृष्णा आते हैं, all the all the warriors of the court seem confused whether this, they should stand stand up और कीप सिटिंग। तो जैसे कृष्णा अंदर आते हैं तो जो वहाँ के वॉरियर्स थे, जो वहाँ के योद्धा थे, वो कंफ्यूज से लगते हैं, क्योंकि क्यों? बिकॉज आ, वो सोच रहे हैं कि हमें खड़ा होना चाहिए या फिर बैठे रहना चाहिए। बिकॉज वो जैसे अपने कृष्णा की रिस्पेक्ट करते थे, बट उनके किंग था जो दुर्योधना, उसने मना कर दिया था कि कोई भी खड़ा नहीं होगा। So that's why they are confuse, ठीक है। हाँ, यहाँ था ना, ठीक है। कृष्णा ग्रीट्स दुर्योधना, जब कृष्णा अंदर आके दुर्योधन को ग्रीट करते हैं, विश करते हैं, ठीक है, नमस्कार करते हैं। Duryodhana decided to keep sitting. Duryodhana बैठे रहने की सोच रखे थे दुर्योधना ने, दुर्योधन ने कि जैसे कृष्णा आएगा मेरे को उसको इंसल्ट करनी है, तुम लोग भी बैठे रहना, मैं भी बैठा रहूँगा और अपने उस पेंटिंग की तरफ ऐसे देखता रहूँगा, ठीक है। लेकिन but such is the power of Krishna that he falls from his throne. Throne होता है गाइस सिंहासन, सिंहासन को थ्रोन कहते हैं, ठीक है। लेकिन कृष्णा की पावर की वजह से वो अपने सिंहासन से गिर पड़ता है, ठीक है, नीचे गिर जाता है। Krishna sees the painting depicting Draupadi's insult. Krishna उस पेंटिंग की तरह, कृष्णा की नज़र उस पेंटिंग के ऊपर पड़ती है जिसमें क्या है, which depicting, depict means show करना, शोइंग, डिपिक्टिंग, ठीक है। द्रौपदीज इंसल्ट, जिसमें द्रौपदी की इंसल्ट शो की गई है। He gets angry and ask the painting to be taken away. वो गुस्सा हो जाते हैं, कृष्णा गुस्सा हो जाते हैं उस पेंटिंग को देख के और कहते हैं कि इस पेंटिंग को दूर ले जाओ, वापस लेके जाओ, इसको यहाँ से हटाओ।
Then the then Krishna and Duryodhana talk to each other, फिर वो आपस में बातें करते हैं कृष्णा जी और Duryodhana. Krishna tells him that his brothers, that is, ये गाइस यहाँ पे I dot E dot, इस, इसका क्या मतलब होता है, दैट इज, ठीक है। Krishna tells him that his brothers, Krishna उसको बताते हैं कि उसके भाई द पांडवाज, जो पांडव हैं वो जो उसके भाई हैं, हैव सफर्ड ग्रेटली, उन्होंने पहले ही बहुत कुछ सहन किया है, वो पहले ही बहुत कुछ सहन कर चुके हैं। Now they want that their due share of the kingdom should be given to them, और अब वो चाहते हैं कि uh, जो उनका बचा हुआ शेयर है किंगडम का, जो उनके इनहेरिटेंस का, वो उन्हें वो वापस लौटा दिया जाए। राइट, ले लीजिए screenshot. Right, then Duryodhana says that he is not ready to give anything to the Pandavas. Duryodhana कहता है कि भाई मैं तो कुछ भी नहीं दूंगा, ठीक है, जो तुम्हें करना है कर लो, ठीक है। At this Krishna tells him that by mutual confrontations the whole Kuru family will be destroyed. भाई आपसी टकराव के कारण, म्यूचुअल कन्फ्रंटेशन मीन्स आपसी टकराव, आपसी टकराव के कारण जो पूरी कुरु फैमिली है वो तबाह हो जाएगी, नष्ट हो जाएगी, ऐसा मत करो। Duryodhana says that one can not beg for kingdoms, kingdom भीख में नहीं मांगे जाते। दुर्योधना कहते हैं nor kingdom be given in charity, और ना ही वो दान में दिए जाते हैं। Kingdoms are won by kings with their bravery, जो किंगडम्स हैं, जो राज्य हैं, वो uh, राजाओं के द्वारा जीते जाते हैं अपनी शक्ति के बल पर, ठीक है। If they want any share, अगर वो कोई शेयर चाहते हैं, कोई उन्हें कुछ चाहिए, they should fight for it, उन्हें उसके लिए लड़ना होगा, ठीक है। Otherwise they should become monks, monks means साधु, नहीं तो उन्हें साधु बन जाना चाहिए, ठीक है। इस तरीके से वो कहता है। कृष्णा सेज, कृष्णा कहते हैं that it is not right that there should be a war among brothers. वो कहता है कि भाई ठीक नहीं है, भाइयों के बीच में लड़ाई होगी, ठीक नहीं है। लेकिन दुर्योधन है कि समझने को, समझने को तैयार है ही नहीं। दुर्योधना टॉन्ट्स कृष्णा, दुर्योधना जो दुर्योधन है वो कृष्णा को टॉन्ट मारता है, ताना देता है that he killed his maternal uncle Kansa, कि भाई तुमने भी तो अपने जो तुम्हारे मैटरनल अंकल मीन्स जो तुम्हारे मामा है, तुमने भी उस तो उनका वध कर दिया था। कृष्णा सेज that, Krishna कहता है कि he killed Kansa as he was an evil man. Krishna कहते हैं कि उन्होंने कंस का वध किया because he was an evil man, means वो बुरा इंसान था, ठीक है, आ, बुराई बुरा था वो। He imprisoned his old father, उसने उसके बूढ़े पिता को जेल में डाल दिया। And killed many children of Many children of Krishna's mother, और कृष्णा की मदर के बहुत से बच्चे उसने मार डाले थे। The Krishna again asked Duryodhan to give the Pandavas their share. Krishna दोबारा से दुर्योधन से कहते हैं कि उन्हें पांडवाज को उनका share दे दो। He says that the, the arrows of Arjuna will destroy him and his army. Arrows means वो तीर, ठीक है। Uh, he says that uh, uh, arrows of Arjuna will destroy him and his army. वो कहते हैं कि जो अर्जुन के जो तीर हैं वो तुम्हें और तुम्हारी आर्मी को डिस्ट्रॉय कर देंगे, नष्ट कर देंगे। बट दुर्योधन मानने को तैयार है ही नहीं, ठीक है। तो ले लो screenshot. Done. However, Duryodhana is adamant. Adamant, adamant means अटल, वो मतलब अटल था, वो अपनी जिद पे अड़ा हुआ था, ठीक है। ही इंसल्ट्स कृष्णा, वो कृष्णा को इंसल्ट करता है। He tells him that he is not worthy of being spoken with. वो कहता है कि तुम तो बात करने लायक भी नहीं हो कि तुम्हारे साथ बात की जाए। तो ऐसा कुछ उसने कृष्णा को कह दिया था। At this Krishna becomes very angry. तो इस बात पे कृष्णा को बहुत ज़्यादा गुस्सा आ जाता है। He says that he will leave, ठीक है। वो कहता है ठीक है मैं तो चला जाऊँगा, बट दुर्योधना, बट वो कहते हैं मैं तो चला जाऊँगा, लेकिन मैं I am just warning you कि अगर वॉर हुई तो तुम्हारा जो पूरा जो कौरव जो फैमिली है, कुरु फैमिली है, वो पूरी पूरी बर्बाद हो जाएगी, ठीक है। बट दुर्योधना आस्क हिज, वो जैसे वो जैसे वो जाने लगते हैं, कृष्णा जाने लगते हैं, but Duryodhana ask his volunteer, so volunteers कह रही हूँ, sorry, warriors to arrest Krishna. जैसे जब कृष्णा जाने लगते हैं तो दुर्योधन अपने जो वॉरियर्स थे, जो योद्धा थे, उनको कहते हैं कि कृष्णा को अरेस्ट करो, ठीक है। But no one comes forward, लेकिन उनमें से कोई भी आगे नहीं आता है कृष्णा को अरेस्ट करने के लिए। At this Krishna हाँ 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 comes forward, then Duryodhan himself comes to arrest him. फिर दुर्योधन अपने आप आगे आता है कृष्णा को अरेस्ट करने के लिए, ठीक है। At this Krishna assumes a universal form, फिर वो एक यूनिवर्सल फॉर्म ले लेते हैं, मीन्स काफ़ी जगह अपने कई रूप आ जाते हैं कृष्णा के वहाँ पे, ठीक है। दुर्योधना फाइंड्स दैट, दुर्योधना को क्या दिखता है that there are a number of Krishnas around him. वो कहते, उसको क्या दिखता है कि बहुत सारे कृष्णा कृष्णा हो गए, ठीक है, और उसके आसपास। He says that one day he will kill Krishna with his arrows. वो कहते हैं कि एक दिन वो अपने तीर के साथ, धनुष और तीर के साथ आ, क्या कहते हैं, कृष्णा को मार डालेगा, ठीक है। देन कृष्णा कॉल्स सुदर्शना, फिर कृष्णा अपने जो सुदर्शन क्या वो वही सुदर्शन चक्र, ठीक है, उसको बुला लेता है। Krishna tell Sudarshan to destroy Duryodhana and his palace. वो फिर कृष्णा सुदर्शन चक्र को कहता है दुर्योधन को नष्ट कर डाल, दुर्योधन को मार डालो और साथ साथ इसके जो पूरा महल है इसको बर्बाद नष्ट कर डालो, ठीक है।
He says that Krishna has palace, but Sudarshana से but Sudarshana requests Krishna to have mercy on the Kauravas. लेकिन सुदर्शना कृष्णा को कहते हैं कि इनके ऊपर दया करो प्रभु, कौरवास के ऊपर दया करो। He says that Krishna has come on the earth to save mankind, not to kill them. जो सुदर्शन चक्र है वो कृष्णा को कहता है कि जो प्रभु आप इस धरती पे जैसे लोगों को, लोगों के कल्याण के लिए आए थे, उन्हें बचाने के लिए आए थे, ना कि उन्हें मारने के लिए। He feels sorry for his anger and requests Sudarshana to return. तो उसको कृष्णा जी को ये बात समझ आ जाती है कि हाँ मैं तो गुस्से में हो गया था, बट अब मुझे बात समझ आ गई है और अब तुम चले जाओ। सुदर्शन चक्र को वो कहते हैं कि हाँ अब तुम जा सकते हो, चले जाओ। Krishna is also about to go, Krishna बस जाने वाले थे वहाँ से। देन धृतराष्ट्र एंटर्स, फिर धृतराष्ट्र आते हैं। धृतराष्ट्र कौन? दुर्योधन के फादर, ठीक है, दुर्योधन के फादर धृतराष्ट्र आते हैं। ही अपोलोजाइज कृष्णा, वो कृष्णा से क्षमा याचना करते हैं on behalf of his son. वो अपने बेटे के बिहाफ पे, अपने सन के बिहाफ पे कृष्णा से क्षमा मांगते हैं। Then Krishna forgives him and comes away from there. फिर वो कृष्णा उनको माफ़ कर देते हैं uh, और वहाँ से आ जाते हैं, राइट। तो ये था अपना चैप्टर, ले लो screenshot. Done. So that is all about this video. If you find my videos helpful, then please hit the like button and don't forget to subscribe my channel. मेरे चैनल को SUBSCRIBE कीजिए और bell icon को प्रेस करना ना भूलें। And if you like my video, then please write in comment section. Thank you so much for watching.